आज के समय में किड्नी स्टोन काफी आम समस्या हो गई है और ज्यादातर लोगों को पता है कि गुर्दे में पत्री आमतोर पर कई जैनेटिक कारकों से लेकर हमारी जीवन शेली से जुड़ी कुछ गलतिया भी होती है। एक्सपट्स का मानना है कि हेल्दी लाइफस्टाइल वस सही डाइट की मदद से किड्नी में पत्री होने के खत्रे को कुछ हद तक कम किया जा सकता है लेकिन इसका खत्रा पूरी तरह से ताला नहीं जा सकता। ऐसा इसलिए है क्योंकि ऐसे कई जैनेटिक कारक हैं जिनके में पत्री होने लगती है. ऐसे में किड्नी की पत्री की रोक थाम का सबसे अच्छा तरीका है उसके लखशनों की पहचान करना. किड्नी स्टोन के शुरुआती लक्षनों की पहचान आप कई बार अपने पेशाब में हुए बदलाव का पता लगा कर भी कर सकते हैं और समय रहते इसका समाधान करके किड्नी को डेमेज होने से भी बचा सकते हैं तो इस वीडियो में हम आपको पेशाब में होने वाले ऐसे ही कुछ बदलावों के बारे में बताने वाले हैं जो आमतार पर गुर्दे में पत्री होने का संकेत दे सकते हैं यूरिन में कई लक्षन हो सकते हैं जिन्हें अक्सर अग्नो किया जा सकता है लेकिन खास्त और पर जाग बनने जैसे लक्षनों को इग्नो नहीं किया जाना चाहिए पेशाब में जाग बनना कई गंभीर बीमारियों का संकेत हो सकता है और इनमें किड्मी स्टोन जैसी समस्याए भी एक हो सकती है इसलिए पेशाब के इस लक्षन में इस बदलाव को इग्नो नहीं किया जाना चाहिए गुर्दे में पत्री होने पर गुर्दे ठीक से काम करना बंद कर देते हैं और इस कारण से पेशाब में कई तरह के कैमिकल मिक्स होने लगते हैं इन कैमिकल के कारण पेशाब में बद्बू भी आने लगती है अगर आपके यूरिन से अमोनिया या फिर किसी भी तरह की बद्बू आ रही है तो एक बार डॉक्टर से संपर्ग जरूर कर लेना चाहिए यदि आपको पेशाब करते समय तीवर दर्ध हो रहा है और दर्ध किड्नी से लेकर मूतर मार्ग तक महसूस हो रहा है तो ये गुर्दे की पत्री का संकेत हो सकता है दर्द जितना ज्यादा होगा गुर्दे में मौजूद पत्री का आकार भी उतना ही बड़ा होने की संभाव ना हो सकती है इसलिए जल्द से जल्द डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए किड्नी स्टोन के कारण आपको बार-बार पेशाब आने की समस्या हो सकती है और पेशाब करने के बाद भी कई बार ऐसा महसूस होता है जैसे आपका ब्लैडर पूरी तरह से खाली नहीं हुआ है बार-बार पेशाब करने की इच्छा होना लेकिन पेशाब ना आना भी किड्नी स्टोन या किड्नी से जुड़ी किसी अन्य बीमारी का संकेत हो सकता है किड्नी स्टोन के कारण किड्नी अंदर से काफी प्रभावित हो जाती है और ठीक से फिल्टर नहीं कर पाती है इस कारण से पेशाप के रंग में भी काफी बदलाव देखे जा सकते हैं पेशाप का रंग ज्यादा पीला या फिर गहरा रंग होना किड्नी डैमेज या किड्नी स्टोन का संकेत हो सकता है और ऐसे में जल्द से जल्द दॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए